हेलो स्टूदेंट्स वेलकॉम हेर अगेन और माई चैनल जानकारी हित मैसल फिर अभिलाशी शर्मा आज असी गल करांगे अकाउंटेंसी दो बड़ा इंपोर्टेंट टॉपिक बैंक रिकांसिलेशन स्टेट्मेंट पार्ड फर्स्ट वीडियो नूंबर 40 EP अज जो टॉपि इज है ओधे डिगारडिंग आशी गल करांगे मीनिघ अ डीर बी आर्स है जिसनो SU मैं बैंक प्रॉप शॉ dapat सद्न परडेख कर यह वीडियो नूर्ट थो एंट रिए सब्सक्राइब करें नार्मल जानकरी तो ने सारे ने अपने करांदे वीचे पासबुक देखी होनी जोदों भी कोई व्यक्ति बैंक दे वीच अकाउंट खलवांदा है तब बैंक उस व्यक्ति नो जो जो बैंक दे वीच ओधी ट्रांजक्शन होंदिया ने उस रिकॉर्ड अक्तियार केती हुए स्टेट्मेंट नो इक इस ट्राइब दी बुक्च बनाया वया हूंदा है जिसनों सी पास्बुक कहने है पास्बुक देखी कॉलम ने क्लियर करने ने डेट पर्टिकुलर्स विड्राल्स डिपॉजिट्स बैलन्स डिपॉजिट्स से वीच एथे सी लिख्या व्या हूंदा है ते विड्राल दे ना थे DR मिंस डेबिट लिख्या हूंदा है इदा मतलब सुझा जो जोदो भी कुई कस्टमर बैंक देवीच पैसे जमा कराना है बैंक होदे अकाउंट नो ट्रेडिट कर दंद है क्योंकि पैसे जमा कर्वान दा मतलब वह पैस या 6000 फिर 2000 विड्राल है जिसना उने डैबिट किता जो तो भी पैसे विड्रा किते जाने ने कड़वाये जान देने तब बैंक कस्टमर दे अकाउंट नो डैबिट कर देंदा है क्लियर टेओधा बैलन्स कटके 6000 जो दोजार माइनस के ते बैलन्स कटके 4000 रह गया फिर उन्हें पिछतर सो जमा कराएं बैलन्स वद के 11500 हो गया सिमिररली ये प्रसेस जारी रहन दा है ये बैंक सी पास्बुक सी ये दे वारे जानना जुरूरी है क्योंकि साधे अस्दा टॉपिक के देना अर्लेटेड है इस तो बाद असी वपारी दी गल करिए ता वपारी अपने बिजनस दे वीचे कैश बुक त्यार कर दा है कैश कर्णप के डिंड वजा ट्रीपल कॉल्म हां दी है उसे दो कॉल्म इत्थे मैं दिखाएक नई कैश दे बैंक बैंक निखेंज दा कॉल्म भी हो साथ एक क्रिपल कॉल्म है ता ओ एथे ही दिखाया जाना है cash book दे bank column दे वीच जदो असी BRS दी गल करांगे त्यान रख्यो असी इस column दी बिल्कुल गल नहीं करनी cash वाले दी असी गल करांगे bank column दी अज मैं भार-बार नहीं कहना इक गल त्यान रख्यो जदो भी आज दी वीडियो जिते मैं cash book दी गल क करूंगा this means bank column of cash book ता cash book दे balance दा मतलब bank दा balance किन नहीं साधी cash book दे उनसार जिमें थे 15,580 है balance क्लियर तो बाश्चुडेंट कंबाइंड जे कर देखिए मानलो एक कोई businessman दी ये cash book है ते pass book है cash book दी इस साइट से उते receipt साजन नहीं आने जे cash दी कल करिए इस साइट दे payments साज आने ते जैसी bank column दी गल करिए debit side ते सारे deposit सांदेने credit side ते सारे withdrawal आने जिनने पैसे कड़वाया जाने चेक नल कड़वाया जाने cash कड़वाया जावे किस कारण भी जिकर पैसे bank चो विड्रा किते जान देने bank चे balance कड़ दा है ता credit side दे आनने पास book तो नुमें दसे जुके उन्हें दो ने cash book ते पास book एको वपारी दी इना सारे यां बहुत सारे यां transactions मिल रही आने जादा तर मिलनी आ भी चाहीं दी आने पर last balance देखो इथे 33,000 आ रहे ते थे 49,900 ती आ रहे पास book तक कह रही है वपारी दा balance 49,900 ती है bank cash book कह रही है 33,000 आ है YSO कुछ तो गड़व की है इही ही आसी पता करना हुन दे, B.R.S. इस करके ही बनाई जान दी है जिते दोना दा मिलान करना सिखाया जाए GO कि केडियां entries ने जड़ियां cash books है गियां बड pass books नहीं ते जड़ियां pass books है गियां बड cash books नहीं और दोना दा मिलान करना ही bank reconciliation statement बान दी है Magic लांदा मतलब किस तरह मालो असी डिपोजिट सी गाल करिए कैश बुक दे 40,000 डिपोजिट कीते थे क्रेडिट 40,000 क्योंकि पता है जी कैश बुक चे डैबिट होंदे ने ता पास बुक चे 40,000 क्रेडिट यह मैं 10 जुक है जो दो भी कस्टमर जमा करांद है फिर 2,000 डैबिट होे ने कैश बुक से 2,000 क्रेडिट फिर 3,000 डैुट होे ने फिर पंदराती सो सो क्रेडिट फिर एक थे तिन हजार डाविठ होए एक थे be तेन हजार नहीं है निया के तेप प्लिछ? इंलावा 25 क्रेडिट अप्र इते नहीं है के cashbooks कारण कीज है Similarly, cashbook दी credit दे, passbook दी debit side नो मिलान करके देखे हैं इस difference दा अंतर कड़म दे लई ही, इस difference नो reconcile करना दे ले ही आज दी साथी video है इस method है, technique जिर दी कल करांगे BRS की में बनाना है Students, bank reconciliation statement की यह दा base में तो नो समझाता, एक वरी फेर देखिए When any customer of bank receives the bank passbook और bank statement, having all records of customers in bank, from bank, he compares it with the bank column of cashbook जदों भी किसे customer नो bank तो अपनी passbook या bank statement मिल दी है जिस देविट customer दे bank दा सारा record होंदा है कि bank की deposit या withdraw कीता है ता उसनों हो अपनी cashbook दी bank column नल compare करता है, मिलान करता है In normal entries, cashbook and passbook should be same जिक राम entries ने, ता naturally same होनी चाहिए दियाने क्योंकि वपारी दी ही cashbook दा bank column है, वपारी दे ही passbook है But in practice, these two generally differ पर business देवी चाम तो उड़ते है, differ कर जंदेने जिमे मैं पहलूं दिखाया कि अंतराजंद है In such cases, we need for preparing BRS ता उस आले सानो bank reconciliation statement बनानी पहन दिया है उदी जरूरत महसूस हों दिया है Bank reconciliation statement हुंदी की है पहला दो नुपता हुना जी दे statement हो है जिदा कोई fix format नहीं होंदा सुभी दा जनक टंग देना और कोई भी टेक्निक हमना के business में एक list त्यार कर लंदेने That is bank reconciliation statement Account दे वीचे fix format होंदा debit side, credit side, fix format नहीं बज statement दा कदे कोई fix performa नहीं होंदा यह त्यार रखे उस तो बद bank reconciliation statement दो जेतर सी definition बना दी कोईश्य करिए BRS जिसनों मैं BRS दा मजला bank reconciliation statement bank samayozan statement जा सारण samayozan हिंदी दा श्रवत है Punjabi चे Milan के देने bank milan statement की हुन दिया है BRS is such a statement which is prepared to reconcile the bank balance as per cash book with the balance as per the pass book इस करके बनाई जान दी है जिसनल cash book दे balance नो pass book दे balance नाल reconcile किता जा सके मिलाया जा सके it is a statement showing the reason or cause of difference यह statement जही है जिसनल सारे reason दिखाये जाने जिस करके दिखनान दी जरूरत महसूस वही it is not a part of bookkeeping यह तियान रखे हो BRS bookkeeping दा हिस्सा नहीं है यह दे बीच कोई double entity system नहीं लगदा के personal account, real account, nominal account रहे जाब कुछ भी नहीं है it is just a technique, it is just a method जिस मर्जी टगनल असी reconcile कर लिए cash दे पास book नो यह तियान रखे हो सिर्फ एक technique है by preparing BRS if there is an error committed can brings out जो तो असी BRS बनाने है जे कोई गलती हुई है चाहे वो बैंक दे भी हाफ दे होते हुई होई या कस्टमर ते या कोई चीजा हजे pipeline चोन कोई ट्राजिक्शन हजे रस्तेच है cash business तो जा चुकी है bank तक नहीं पहुंची bank हो चुकी admit business तक नहीं पहुंची और सारा कुछ पता करनदा टांकी है bank reconciliation statement इसनों बना दी जरूरत क्यों है causes of difference गास्टों क्यों हो डिफरेंस होंदा है पर difference हुंदा क्यों है causes of difference की है cash book ते पास book दे विच just we are going to a certain causes check issue but not presented for payment जल्दी जल्दी करिए वपारी ने check issue कारते अपने customer नो पर customer bank चे जेकर पैसे लेन लई नहीं जानगे ताँ वपारी अपनी cash book दा balance bank दा column दा कटा चुक्या होंदा है but bank चाज़े नहीं कटाया क्योंकि customer उते payment लेन लई नहीं गए ये वी का कारण हो सब है किसे particular date नो difference दा checks sent to bank for collection but not collected by bank वपारी ने check bank नो पे इस दे collection दे ले जिस दिन पे जेगा वपारी अपनी cash book दे वीच और check deposit दिखा लेगा bank columns but bank ने collect नहीं की थे bank ज़र तो collect नहीं करदा उत्द को हो थे deposit नहीं करदा credit नहीं करदा हो दे accounts इस करके भी difference हो जंद है किसे खास date था या था बैंक ने इंट्रस्ट अलाव किता है या बैंक ने ओवर ड्राफ्ट दे इंट्रस्ट चार्ज कर लिया पर बिजनस्मेन नो दी नौलिज नहीं इस करके भी cash book दे pass book दा balance अलग लग हो जंद है bank charges commission etc charged by the bank bank ने बहुत सरे खर्चे चार्ज कर ले commission ले ली कोई भी होर खर्चा सी ओधे नाल business man दे अकाउंट नो debit करता business man दे अकाउंट नो debit करता bank दोबार दा बैलंस कटा आता खर्चे अंगर के और business man नो दी नौलिज नहीं सी इस करके भी difference आज़न दा है payment made by bank like insurance premium on behalf of customer जेकर customer ने bank नो क्या हवे है कि उसने कुछ payments करनी आने just like दा बी में दी किष्ट पे करनी है जा कोई होर खर्च पे करना है ता उस हालच बैंक ने जो दो payment कीती वपारी दा बैलंस कट ज़न दा है पर वपारी नो दे वारे नौलिज ओदों तक नहीं मिल दी जात तक bank तो statement नहीं आन दी इस करके भी cash book ते pass book दा difference होंदा है dishonor of below check कोई check सी issue कीता ज़र जमा कीता बट ओड dishonor हो गया उदी payment नहीं होई चाहे bill of exchange दे विच आसी bill receivable दी गल करिये bill payable दी गल करिये जा check दी गल करिये चाहे रसीम हो रहे है या payment है तो उस हालत दे विच दोना दे विच डिफरेंस आजन्द है क्योंकि bank जड dishonor हो गया वपारी नोदी knowledge नहीं चेक issued और paid into bank बाच omitted to be recorded in cash book चेक issue करते bank ने payment भी करती पर cash book चे लिख नहीं पूल लगे यस कला issue नहीं एत्यान रख्यो चेक कला issue नहीं जे चेक deposit भी करवाय जाने रहे हैं जेकर cash book चे entry करना पूल लगे ताहां भी difference हो सकते any wrong entry on debit or credit side of pass cash book चे पास book दे विच वपारी दोवारा या bank दे दोवारा कोई गलत entry होगी होगे मलो बिजनस मैंने machinery परजेज किती payment cash किती सी bank चे दिखाती इसे तरह किसे hold the payment किसे hold the transaction bank ने वपारी दे अकाउंट चे दिखाती ताहे बहुत सारे कारण ने जिना करते cash book ते pass book दा balance ने जड़े whole different आंद है load many causes can be दिया हाज जी student clear अगे गल कर दें अपा इतनों में दिखा चुक है जी मैं इत्थे मैं दिखाया सी अलड़ी मैं slide दिखा चुक है इक कोई वो पारी दी cash book कहते pass book सा अनूं पता है ना दे जड़े balance ने इते 30,000 आ रहे इते 49,000 आ रहे क्यों नहीं मिल रहे इना चुई बहुत सारे कारण होंगे जिना दी मैं गल हुनी करके हटे है त्या हो अपा अगर यहुन बड़ा important issue है numerical देवल बाद रहे हैं अपा किसे भी cash book दे जो तो मैं cash book दी कल कर रहे है bank column दुबारा फिर repeat कर रहे है बहुत बार दस ने अजमें कर cash book दा मतलब BRS दे विच bank column है cash book दी cash book दे debit balance दा मतलब pass book दा credit balance यह त्यान रख्यो clear यह दा मतलब वपारी दा जा customer दा bank चुछ पैसा जमा मनने जानदा है जे cash book दा debit balance है जा pass book दा credit है दूसरे पास से credit balance of cash book means debit balance हो pass book जे cash book दा credit balance है तब pass book दा same debit balance होंदा है ते इस दा मतलब विक negative balance होंदा है जिन्हों असी overdraft जा overdrawn from bank by the customer जिदो bank दे विचो overdrawn कीता है overdraft जिन्हों कहने ने जादा ड्रा कर ला है जिदों की पैसे हैं नहीं सी एक negative balance होंदा है cash book दा credit दा मतलब overdraft होंदा है pass book दे debit balance दा मतलब overdraft होंदा है ये ते हां रखे येस हुन कल कर ये BRS बननी के में cash book नाल जा pass book कनल की में शुरू करना है नो BRS can be started with cash book balance after reconciliation bank pass book balance is attained cash book दे balance नाल शुरू किती जा सकती है ते एंड़ जिड़ा बैलनस आएगा वो pass book दा आजेगा या BRS can be started with pass book balance after reconciliation cash book balance is attained BRS नो उसी pass book दे balance नाल भी शुरू कर सकते है ते एंड़ ज़े cash book दा बैलनस आज़न है किस तरह आज़न है अपन इमेरिकल कुश्चन करांगा how to make BRS BRS बनानी की में है बैंकरी कंसले स्टेट में सानू पता है as to make BRS इस टकनीक कोई principles नहीं है कि स्रीफ टकनीक है it's not a part of book keeping सब तो best unique technique में तो नू समझा रहे है त्याननाल सुनियो स्टूडेंट्स इनू पूरी तरह ग्रैब कर लो BRS बहुत इसी हो जेगा hardly 4-5 मिनों चासी कोई भी tough question कर सकाँगा जे इस टकनीक नहीं अपना है assume yourself as whose balance is given अपने अपनो ओहो मनो जिस दा balance questions देता है means balance of cash book is given assume yourself as a businessman मन लो जे cash book दा balance देता है cash book किदे कोल होंदी है वपारी कोल pass book किदे कोल होंदी है bank कोल अपने अपनो बिजनसमें मननो जे pass book दा balance देता है अपने अपनो बैंक मननो पहला step है सब तो important clear second after that अपने अपनो जो भी मन ले balance देया नुसार reconcile both cash book and pass book जो तो आसी reconcile कर दें one thing must be clear to you whatever you are assumed yourself you will change only yourself तुसी जो भी अपने अपनों मनने है तुसी सिर्फ अपने अपनों चेंज करोंगे you don't have right to change other तुसी दूसरे नों चेंज नहीं कर सकते इता मतलग जे तुसी अपने अपनों बिजनसमेन जो रहा है question पास्बुक दा balance दीता अपने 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 अपना नों बैंक मनना गे फिर असी बैंक नों ही चेंज कर सकते है आसी बिजनसमेन नों जा डीविरफ बैलान जा राज़ए पर्मानेंट clear किस तरह मनने तो नों में अगे दारत ना है ए पहला ही में दास चुके हैं इतों important है positive और favorable balance means debit balance of cashbook और credit balance of passbook के तब पते ही है positive जा favorable balance किड़ा मनें दा cashbook दा debit, passbook दा credit समझे लगया है दा मतलब business में अंदा पैसा जम है negative ते unfavorable balance दा मतलब ही हुन दा cashbook दा credit ते passbook दा debit balance लोड़ी technique हों दी या BRS बनान दी उस technique या उस method नो से यहने add less method या plus minus method किस तरह होंदा है plus minus add less method आओ students इजा सी question दे मुझा बड़ा एज़ी है numerical question है prepare BRS on 31st December 2018, 31 December 2018 नो सी BRS त्यार करनी है साड़े को दीता हो या कि यह questions बैलंस आइस पर cashbook बैंक कॉलम on 31st December 2018, 9,000 cashbook दा balance देता है 31 December 2018, 9,000 cashbook दे balance दा मतलब असी अपने अपनो की मनना है business man मनना है असी अपने अपनो चेंज करना है बैंक नो चेंज नहीं करना, बैंक ने जो करता हो दे accordingly असी अपने अपनो पाव cashbook नो चेंज करांगे ठीक जा गलत है बिल्कुल नहीं सोचना, कि बैंक ने ठीक किता जा गलत ओके, दूसरा एक अलते आन रखियो, cashbook दा जो balance debit जा credit ना लिख्या वया होवे हमेशा positive balance मन के चलो, चाहे cashbook दा जा पासबुल जे नहीं लिख्या होने, positive balance की होंदा है, cashbook दा positive balance debit होंदा है, passbook दा positive balance credit होंदा है, ओके, समझ लगया मेरी गल, उस्तोबाद चेक पेर इंटू बैंक बैंक बटनोट डिपॉस्टिट बिफॉर 31st दिसंबर 2018-04 सार इकती दिस दिसंबर तक, चेक बैंक देविच जमा होनली पेजे पार बैंक ने जमानी कीते से, second, चेक ईशू बर्टनोट प्रेजेंट बाइदा कस्टमर टेल्ड 31st दिसंबर 2018-2020, चेक जारी करते बिजनसमेन ने, पर कस्टमर बैंक चेक लेके पैसे लेन नहीं गए, अंतर आएगा बैंक ने चार्ज कर ले, चार्ज रुपे डैबिट करता अकाउंट नो पावो थे कटा था, बैंक ने खर्चा कर लिया, एदा मतलब बिजनसमेन नो पता नहीं, चेक और अमाउंट, चाहे चेक होवे जा रकम, डिरेक्ली डिपोजिटेड वाइक कस्टमर इन दा बैंक, कि पैसे कस्टमर ने सीधे साड़े बैंक अकाउंट पैसे जमा कराते हैं, जी मैं आज कलो ओनलाइन ट्रांसफर हो जा देने, बट कस्टमर ने बिजनसमेन नो इंफर्मेशन नहीं दी थी, ते नैचरली फिर कैश्वुक दे, पास्वुक चो डिफरेंस आन्द है, इस करके सा अनु बी-र-इस बनान दी जरूरत महसूस हो रही है, आँ बनाये बी-र-इस बनी की में, स्टूंट बी-र-इस दा परफॉर्मा जरूरली एकसेपटेबल परफॉर्मा यह ही हम दे, बद तो बहुत बद इते सीरियल नमबर दा एक कॉलम बनाने हैं, और दी जरूरत नहीं ह प्लस माइनस रूपीज मीन्स ये था सी अमाउंट शो करांगे क्विश्चन में थे तोड़ी जानकर ली दुबारा फिरे थे लिखे हैं सब तो पहला देखो तो फर बलंस ईयज पर कैश था स्वेक अंव害 अनस सार कैश भुत डरा रटा बैलंस है नौँजर जमाहे ली पे जे फ़र बैंक चा जमाई नहीं होए एक लिस्म है। फूंसो चोफो थे आन्राल कैश्बूक दा बैलन्स है असी व Simpson कपा रही है। चेक जमाहे ली पे जे असे इपनी कैश्बूक दे विच जमाई कर ले। पर बैंक च नहीं होए, बैंक दा बैलंस ता कट आवे है, उत्थे कस्टमर दा बैलंस वद्या नहीं क्योंकि चेक जम ही नहीं होए, उत्थे डिपॉजिट नहीं होए, उस आलच असी भी अपने अपनों बैंक दे अकॉर्डिंगली कटा आलांगे क्योंकि उसी बैंक नुद presented by the customer till 31st December 2000 2000 दे चैक इशू गीते देते customers नों असी वपारी ने कटके असी अपने वपारी मन रहे हैं असी कीता हुएगा सोचके देखो जे असी वपारी हैं असी अपना balance cash book दे विचे कटाता हुएगा बैंक चैके customer bank जाओगा पैसे कटाल हुगा पर bank ने होते payment ली पेश ही नहीं किते what not presented by a customer पेश नहीं किते bank दे वीचे ता bank साड़ा balance नहीं कटया bank साड़ा balance वदयावे है ता असी वी वदा आदांगे वदा आदांगे मतलब प्लस चैक इशुट but not presented for payment ये असी reason लिखता ते 2000 प्लस करते असी bank दे बराबर रखने है अपने अपनों clear क्योंकि अपने अपनों की मन रहे है इस टम बिजनसमेन क्यों मन रहे है क्योंकि cash book दा balance लेके चल रहे है क्योंकि cash book की दे कौन त्यार कर दे businessman fourth one bank charges debited by bank 400 bank ने 400 रुपे debit करते खर्च यांदे debit means अड़ा balance कटा था cash book दा नहीं कटी तब रबर असी bank दे आने तो असी 400 रुपे क्या अनल सोचो असी 400 रुपे कटा रांगे negative करते 400 रुपे minus less करते जी bank charges लेके fifth check directly deposited by customer in the bank customer ने सी दे bank पैसे जमा कराते 400 रुपे दे check जमा करवाते तो सोचो जे bank दे भी जमा और बैंक दा balance इंक्रीज हो चुके सवानू नहीं पता आसी means बिजनस्मेन नहीं पता ता आसी वी वदा आदा आगे क्योंकि bank ये balance वाच चुके customer ने सी दे पैसे जमा करा आए जी checks directly deposited by customer ने दा bank को 400 लेक्के आसी plus करता है इस तो बाद student से दा balance कर दी दा हुंदे clear है balance as पर cash book नल question शुरू है या सी balance as पर pass book आएगा जे pass book नल शुरू है होंदा ता end जी cash book आएगा उन debit आएगा जा credit ये depend करेगा balance करने तोटल की ता plus side जादा आ रहे है 11400 साफ है क्योंकि credit side ते सिर्फ 4400 आ रहे है total दोनो ट्राजेक्शन दा साफ है positive side जाद है favorable balance जाद है pass book दा favorable balance कर दा हुंदा credit balance ते हो किन आ गया 7000 और ये थे लिखके दोनों side दा टोटला सी मिला था clear इस तो इलावा students आड़ी books दे विच कहीं वारी इस तो भी दिखाया है हुंदे add less same चीज़ है करना कि ये जड़ी positive items ने add करने वाली हो पहला दिखाती है जिड़ना नेगटिव होना है balance होना दो बाच दिखाना नजरीया same है same tongue है बाकी को कोई फर्क नहीं just like 9000 दा balance ही positive दिखाता क्योंकि positive balance है same question है check banks pay कीते but bank ने deposit नहीं कीते 4000 दे ता असी balance cut आया सी less करता check paid but not deposited till date 31 December तक नहीं होए till date दा मतलव फिर check paid तो बाद next check issued customer ने payment ली पेश नहीं कीते issue किते था सी balance cut आता सी हुनवद आदागे क्योंकि banks नहीं कट आया 2000 एड़ करते similarly bank charges ने balance minus होया सी था असी वी minus करता check customer ने directly bank जमा करते इसी असी वी add करते वपारी होंदे ना थे क्योंकि cash book दा balance है फिर उसे तरह balance कर दया तो उसी चाहिए उस टेक्निक नल इकी का item आई जारी है उदेनल कर लो बेस्ट हो ही है जो मैं पहला करवा चुके हैं उसे रहा कराके रुखो ही की आइटम लई चलो ते उन्हों दिखाई चलो उन्हों देखो एक्रियोस्टी लेवल रहना चाहिए दे के overdraft हो वे जेकर cash book दा या पास book दे balance होन एदे नाल लेटर नेक्स्ट वीडियो दे विच तो अदे नाल डिटेल दे विच एन्हों नमेरिकल लिए सी देखाँगे तिल देन, थेंक्यू वेरी अच ओन्हों देखाँगे